Need not define place. Sir कैसे आएगी मूवी, मतलब चल के आएगी, ढंग से आएगी, केयरफुली आएगी, थरली आएगी, मैनर नहीं चाहिए, पर ये मूवी कब आएगी यार, ये तो देखनी देखनी है। तब देखते हैं मूवीज के ट्रेलर में क्या लिखा होता है। सबसे पहले तो कोई शो है कमिंग सून आपने अक्सर लिखा पाया है। अब मुझे ना मैनर चाहिए ना Place चाहिए, टाइम की वैल्यू ज्यादा है। This Diwali, this Eid, this summer, अक्सर आपने उनके साथ टाइम एक्सप्रेशंस पाए हैं। तो जरूरत पड़े तो किसी भी वर्ब के साथ में आप। नमस्कार, this is Kapil Dev Sharma and I once again welcome you to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma in another video on adverbs in English. Ninth video है ये, इससे आठ वीडियोस में पहले आपको adverbs का इंट्रोडक्शन, किस तरह ये adjectives, verbs, adverbs, preposition, conjunction और पूरे एक सेंटेंस को मॉडिफाई कर सकती हैं। किस तरह नेक्स्ट वीडियो में आपको मार्क किया ये सिंपल adverbs हो सकती हैं, manner, place, time, frequency, affirmation, negation, contrast, extent, degree, ETC। किस तरह ये रिलेट कर सकती हैं और आस्क क्वेश्चंस के लिए हम लोग यूज कर लेते हैं दी इंटरोगेटिव adverbs मार्क की थी आपको। उसके बाद use of the as an adverb in English, हाँ जी, डेफिनेट आर्टिकल the English में adverb का भी काम कर लेता है, एक प्रॉपर वीडियो में आपको मार्क किया था। उसके बाद use of so that, use of to to, किस तरह आप Adjectives और adverbs को सेंटेंस में आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बिकॉज हर शब्द के पीछे ly नहीं लगाई जाती। फास्ट adverb भी है, एडजेक्टिव भी है, वो तो सेंटेंस दिखाएगा ना, बिहेविंग एज what. भाई हार्ड एडजेक्टिव भी है, adverb भी है, इनफ एडजेक्टिव भी है, adverb भी है। सेंटेंस के अकॉर्डिंग आप पहचान सकते हैं कौन एडजेक्टिव है, कौन adverb है। उसके बाद आपको मार्क किया था use of too much and much too, और लास्ट वीडियो में कहा था किस तरह सेंटेंस में adverb की position घुमाकर उसका मीनिंग चेंज किया जा सकता है। हालांकि वो हर adverb के साथ नहीं होता, तो प्रिसाइजली इस वीडियो में आपको मार्क करना चाहूंगा कैसे आप manner, Place, Time की प्रिसाइज position मार्क कर सकते हैं अलग अलग वर्ब्स के साथ, अलग अलग सेंटेंस की डिमांड के साथ, नीड के साथ भी। Before I proceed, let me mark you with a couple of formalities कि हाँ, इस चैनल पर बहुत सारा कंटेंट है, कोई नया हो तो एक बार चेक कर लीजिएगा। ग्रामर में आपको noun, pronoun, adjective, verb, adverb सारी चीजें मिल जाएंगी। Vocabulary में काफी वीडियोस हैं, रूट वर्ड्स के सहारे, इडियम फ्रेजेस, अपनी एटमोलॉजी और हिस्ट्री के हिसाब से कि इस शब्द का ये मतलब क्यों है। काफी सारे प्रीवियस ईयर पेपर बैंक और एसएससी के मौजूद हैं, आप प्रैक्टिस अच्छी खासी कर सकते हैं। और हाँ, कुछ आपके बेसिक्स के लिए आरसी क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल के भी वीडियो मौजूद हैं। एक बार आप Playlist सेक्शन ओपन करेंगे आपको इस तरह मिल जाएगा complete pronouns, adjectives, noun, tenses और ऐसे बहुत सारे Playlist में आपको अलग अलग चीजें प्रिसाइजली मिल जाएंगे। एक बार चेक कर लीजिएगा। हाँ, आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं on my app with the same name English by Kapil Dev Sharma, available on Google Play Store. आप यहाँ से एक फाउंडेशन बैच ले सकते हैं, अभी स्टार्ट हुआ है, जिसमें आपको पूरी english grammar exams के हिसाब से काफी videos on vocabulary, live classes और काफी प्रैक्टिस सेशंस भी मिल जाएंगे। क्लासेस लाइव है, लाइव चैट के साथ में आप डाउट पूछ सकते हैं।
In case you miss them, can watch the recordings n number of times. PDF और नोट्स भी अवेलेबल हैं। और हाँ, 24/7 अपनी डाउट्स आप एक डेडिकेटेड ग्रुप जो है उसमें डिस्कस कर सकते हैं हमेशा। अगर आप प्री और मेंस दोनों को साथ में लेकर चलते हैं तो एक प्रैक्टिस बैच भी है जिसमें आप हर चीज को बेसिक से लेकर अच्छे एडवांस लेवल तक पिक करेंगे, चाहे वो बैंकिंग के टॉपिक्स हों, जी हाँ मेंस के साथ, चाहे वो एसएससी के टॉपिक्स हों, नए सिलेबस को ध्यान में रखते हुए। और जिस किसी को सारे वीडियो साथ में चाहिए आप बाद में देख सकते हैं, लाइव की जरूरत नहीं मुझे, तो आप videos on demand section pick कर सकते हैं, काफी कम रेट में है, एक बार आप चाहें तो देख लीजिएगा। कॉम्बोज भी हैं, आप चाहें तो दो बैच साथ में ले सकते हैं। और हाँ, can catch me across different handles, music channel, Instagram, Twitter, Facebook, जहां आप चाहें। टेलीग्राम जरूरी है स्टूडेंट्स के लिए, डेली आपको Vocabulary मिल जाती है और भी जो भी नोटिफिकेशंस हैं, पीडीएफ है, वो वहां मिल जाती हैं। और आप चाहें तो इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, we were talking about adverbs. इसी चीज को एक बार वापस कह दूं, भाषा में हर चीज को लिखने का, बोलने का एक प्रॉपर ऑर्डर होता है, अदरवाइज फिर जिसकी जो मर्जी होगी वो बोलने लगेगा। बनते वहीं से ही है, लेकिन लोगों को क्या कंफर्टेबल लगा उस हिसाब से हमें आज 1500 साल बाद करीबन के फिफ्थ सेंचुरी की लैंग्वेज हम बोल रहे हैं, तो वो 1500 साल किस तरह चली, हर चीज का एक थोड़ा सा ऑर्डर बन जाता है। मैं मजाक में यहीं से स्टार्ट करूं, मजाक है बट सच्चाई है कि वह विद्यालय जाता है, बचपन की यादें कभी, इसका भी एक ऑर्डर था। ऐसा नहीं होता कि जो हिंदी में है किसी और लैंग्वेज में है एग्जैक्टली आप उसको लिख देंगे कि वह विद्यालय को आपने स्कूल कह दिया और जाता है को हमने गोज लिख दिया। इंग्लिश के अकॉर्डिंग ये सेंटेंस तो नहीं बनता, ही स्कूल गोज। इवन प्रपोजिशन भी मार्क करना पड़ता है, अगर इसकी पोजीशन भी चेंज कर लोगे, ही गोज स्कूल नहीं, ही गोज टू स्कूल आपको लिखना पड़ जाता है। adverb है, ऑब्जेक्ट नहीं है, गो इंट्रांसिटिव है। अच्छा, प्रोनाउन पढ़े थे, उनका खुद का ऑर्डर था, वो तो सेंटेंस का ऑर्डर हो गया कि अरे अच्छी चीजें हैं तो टू थ्री वन फॉलो कर लेते हैं, बुरी चीजें हैं तो वन टू थ्री फॉलो कर लेते हैं। You better know this. जिस किसी ने नहीं देखा हो, नहीं पता हो, तो प्रोनाउन की प्लेलिस्ट चेक करना, आपको वहां मिल जाएगा। अच्छा, Adjectives का भी ऑर्डर था, किस तरह size, shape, age, colour, nationality, material, इनको भी एक सीक्वेंस में लिखा जाता है। adverbs की बात करें तो adverb तो बहुत वर्सेटाइल होती हैं, ये तो बहुत सारे काम कर लेती हैं। एडजेक्टिव कम से कम नाउन और प्रोनाउन को ही मॉडिफाई करते थे, ये तो adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, sentence को मॉडिफाई कर लेती हैं। तो बेसिकली इनका जो ऑर्डर लिखा जाता है वो MPT होता है। आप में से कई लोग जानते हैं, हालांकि उसके अलावा भी वेरिएशंस होते हैं, वो थोड़ी देर से देख लेंगे। इंग्लिश के अकॉर्डिंग सिंप्लिसिटी है, आप पहले adverb हटा दो। आई सॉ हिम, मैंने आपको देखा था, काफी है। आई इनवाइटेड हिम, मैंने उसे बुलाया था, काफी है। I know him, काफी है। तब जाकर एडिशनल कंपोनेंट्स adverbs आप पीछे प्लेस कर दीजिएगा। तो साधारणतः जो adverbs का ऑर्डर लिखा जाता है वो यही है, सबसे पहले आप सब्जेक्ट लिख लो, वर्ब लिख लो, ऑब्जेक्ट लिख लीजिएगा। उसके बाद सबसे पहले अक्सर अक्सर मैनर लिखी जाती है, काम हुआ तो कैसे हुआ था। अच्छा, एडिशनल इंफॉर्मेशन और देनी है, एक और adverb है, तो उसके बाद Place लगा दीजिए।
और और भी इंफो देनी है, टाइम भी दिखाना है, तो उसके पीछे टाइम लिखा जाता है। आप सबने आई होप सो सुना होगा, MPT मार्क कर लेते हैं। वो भी ऐसे ही है, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, उसके बाद मैनर, उसके बाद Place, उसके बाद टाइम। हाँ, कई बार PMT भी यूज किया जाता है, दिखाता हूं आगे आपको। Place पहले आ जाती है, मैनर उसके बाद, टाइम उसके बाद, और जरूरत पड़े तो TMP भी इस्तेमाल किया जाता है। ये अक्सर आपको बुक्स में नहीं मिलेगा, कभी आप पढ़ेंगे तो अच्छी किताबें आपको ये भी दिखा देती है। तो ये सब स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। S V O M P T किस तरह सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के बाद प्राथमिकता मैनर को आती है, उसके बाद Place है, उसके बाद टाइम है। But let me show you a couple of adverbs of manner in English. I said a couple of, ये तो थोड़े ज्यादा निकल आए। Have a look, आप पढ़ लो फिर मैं समझा देता हूँ। चलिए थोड़ा जल्दी देख लेते हैं टू सेव टाइम। कोई काम हुआ था, जानबूझ के नहीं किया था भाई, एक्सीडेंटली हो गया था, अचानक से हो गया था, तुमने तो मुझसे गुस्से में बात की थी, बहुत चिंतित प्रतीत हो रहे थे आप जब आपने वो कहा तो एंशियसली कहा था, बड़े ऑकवर्डली मुझसे वो काम हो गया, बड़े बुरी तरीके से आपने काम किया, सुंदरता से काम किया था, बहादुरी से काम किया था, ध्यानपूर्वक वो काम हुआ होगा, आप तो कभी ध्यान ही नहीं देते, केयरलेसली बोल दिया तो बोल दिया, थोड़ा ध्यान से, कॉशियसली, खुशी में चेयरफुली हो सकता है, सफाई से किया था, क्लियरली, करेक्टली हो सकता है, क्रूअली हो सकता है, we all know the meanings, daringly इतनी बहादुरी से, डेलिबरेटली जानबूझकर किया था, डाउटफुली है, ईगरली है, इजीली, इक्वली, अंततः ऐसा हुआ, इवेंचुअली, एग्जैक्टली यही बात कर रहा था मैं भी, faithfully, fast, conditions applied. English में adverb भी है, एडजेक्टिव भी है, कैसे पहचानते हैं आप खुद देखें, या फिर एक वीडियो के सहारे मैंने मार्क कर दिया है, adverbs की ही प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। बहुत ज्यादा जो उन्होंने अटैक किया that was फियर्सफुली, एक तरह से फियर्सली, I am sorry, foolishly मूर्खतापूर्वक हो सकता है, फ्रैंकली देखो मैं तो साफ आपको बोल देता हूं, generously, gladly, gracefully, greedily, happily, hard conditions applied. फिर से हार्डली adverb होती है बट उसका मीनिंग कुछ और ही है। हार्ड खुद एडजेक्टिव है, खुद adverb है, पर हाँ मीनिंग सेंटेंस के हिसाब से जज करते हैं कौन एडजेक्टिव है कौन adverb है। Honestly, hungrily, hurriedly, innocently, kindly, lazily, need not define their meanings. Loudly, loud भी होता है एडजेक्टिव, अलाउड भी adverb होती है, कभी देखेंगे इनके बीच में डिफरेंसेस। लाउडली का मीनिंग अलग है, अलाउड का मीनिंग अलग है, इवन लाउड का मतलब अलग है। Madly, mysteriously, neatly, nervously, noisily, Obediently, ये तो बचपन की यादों में है, yours obediently, yours faithfully, that way. Openly, painfully, patiently, perfectly, politely, poorly. Then we may have something which was done powerfully, क्यों बोल रहा हूं मैं इनको? प्रॉम्प्टली, एकदम से अचानक से, जैसे कमांड प्रॉम्प्ट होती है, एकदम से आपके ब्राउजर में पॉपअप्स आ जाते हैं, उनको प्रॉम्प्टली कहा जाता है, इंस्टेंटली एक तरह से we can say. Quickly, quietly, rapidly, really, recklessly, reluctantly, repeatedly, रफली, rudely, sadly, safely, sensibly, seriously, sharply, silently, slowly, smoothly, आप देख लो अपने हिसाब से। स्टेल्दीली, चोरी छुपे किसी काम को करना हो जाता है। स्ट्रेट खुद adverb है, खुद एडजेक्टिव है, सेंटेंस ही आपको दिखाएगा कहां पर किसकी नीड है। स्टूपिडली, सक्सेसफुली, सस्पिशियसली, दया कुछ तो गड़बड़ है। स्विफ्टली, बड़ी चतुराई से, बड़े स्मूथली कह सकते हैं, जैसे बर्ड्स फ्लाई करती हैं। Thoughtfully, tightfully, tightly, I am sorry, truthfully, unexpectedly, victoriously, विजेता होकर आए थे वहां से। वायलेंटली, वाइवेशियसली, वार्मली, वीकली, वेल, फिर वही कहानी, ज्यादातर तो adverb है, पर भाई तबीयत खराब है, गेट वेल सून, तबीयत के लिए एडजेक्टिव का भी काम कर लेता है। Widely, wisely and many such, ये कपल ऑफ है, पर आपने देखा होगा। अच्छा, नजर डाल लेते हैं चार adverbs ऑफ time पर। इसमें कुछ फ्रीक्वेंसी भी है जो काफी बार टाइम का भी काम कर लेती है। Have a look. चलिए कुछ मैं बोल देता हूँ, काफी सारी इनमें से फ्रीक्वेंसी भी है। एनुअली फ्रीक्वेंसी दिखाता है रिपीटेशन किसी चीज का। मैं एक वीडियो में फ्रीक्वेंसीज की भी पोजीशन मार्क करना चाहूंगा टू बी प्रिसाइज, वो भी एक अच्छी चीज है। डेली एडजेक्टिव भी है, डेली adverb का भी काम कर लेते हैं, दोनों है। फोर्टनाइटली, फोर्टनाइट हम शायद जानते हैं 14 डेज के पीरियड को कहा जाता है। आवरली एडजेक्टिव भी है, adverb भी है। मंथली एडजेक्टिव भी है, adverb भी है। नाइटली, क्वार्टरली एडजेक्टिव भी होता है, quarterly examinations I hope you remember. Weekly adjective भी है, adverb भी है। ईयरली भी सेम काम कर लेता है, ऑलवेज फ्रीक्वेंसी में आता है। Constantly, ever, for ever, for ever भी इसी में बन जाता है। Frequently, generally, infrequently, never, just the opposite. Normally, occasionally, often, I pronounce this often which is a correct sound. Often भी बोला जाता है, आप चेक कर सकते हैं, दोनों सही है। रेयरली, रेगुलरली, सेल्डम, समटाइम्स, ये अक्सर फ्रीक्वेंसी में है, काफी बार टाइम के इक्विवेलेंट हो जाती है। रेगुलरली एंड यूजुअली। और जो प्रिसाइजली टाइम का ही काम करती हैं, नाउ, अब, then के तौर पर, टुडे, टुमारो, टुनाइट, इवन इनके जो बनते हैं the day after tomorrow, the day before tomorrow, tomorrow, those words. Yesterday है, यस्टर ईयर भी होती है, पिछले साल को कहा जाता है। ऑलरेडी बता तो दिया यार, कितनी बार बता दिया। बिफोर, मैंने पहले आपको कहीं देखा है शायद, adverb ऑफ time में बिहेव करती है, हालांकि ये कंजंक्शन भी है, the train had departed before we reached the railway station, और प्रपोजिशन भी होता है, I came before you. Similarly after भी इसी कैटेगरी में आ जाती है। Early, I wake up early in the morning. Earlier तुमसे तो पहले था। इवेंचुअली फिर वही अंततः टाइम का भी काम कर लेती है। फाइनली we won, अंततः हम लोग जीत गए, इसी की फोटोकॉपी। फर्स्ट, फॉर्मरली, पहले इनको इस नाम से जाना जाता था। Just, they have just departed, अभी अभी तो गए हैं वो लोग। लास्ट और इनसे बने हुए सारे combinations. Late, the train is running late. See you later, बाद में बात करते हैं। अभी हाल ही में एक मूवी आई है, लेटली, रिसेंटली। नेक्स्ट भी सेम टोन में है, प्रीवियसली, रिसेंटली फोटोकॉपी है ही उसकी। सिंस, मैं आपसे तीन साल पहले मिला था और तब से आप मुझे याद हैं। हैव रिमेंबर्ड यू सिंस लिखा जाता है, adverb ऑफ टाइम। जी हाँ, अच्छा, सिंस के साथ जब ऑब्जेक्ट देते हैं तब सिंस प्रीपोजिशन है। और since I was ill I could not come, adverb clause of reason बनाने के लिए। And I have been playing piano since I was seven, सात साल का था तब से पियानो बजा रहा हूं, तो सिंस वहां पर adverb ऑफ टाइम भी होती है, adverb क्लॉज ऑफ टाइम आप उसे कह सकते हैं, बिहेविंग एज अ कंजंक्शन। तो सिंस adverb भी है, प्रीपोजिशन भी है, कंजंक्शन का भी काम कर लेते हैं। The movie is coming, coming soon, he is still unconscious, the train has not arrived yet, अभी तक तो नहीं आई। और इनसे बने हुए combinations, last year, last week, last month, next year, next week, next month and many such in the list. चलो फिर चार Place भी देख लेते हैं। हम्म, ये तो चार ही थे, देख लिए होंगे। अबव प्रीपोजिशन भी है, adverb भी है। अब्रॉड अक्सर adverb भी होती है, इसके साथ कॉमन मिस्टेक आती है, he has gone to Delhi चलेगा, he has gone to China, he has gone to Bangalore, he has gone to abroad, sorry abroad खुद adverb है, इसके पहले प्रीपोजिशंस प्लेस ना करें। दे लिव अब्रॉड, कोई प्रीपोजिशन नहीं आता, adverb है। Anywhere, somewhere, nowhere and words like that. Away, just get out, just get away, walk away. Back, backwards, behind, below preposition भी है, adverb भी होती है। डाउन, सिट डाउन, प्रीपोजिशन ना होकर adverb है, लेकिन हाँ, he was going down the stairs, जब ऑब्जेक्ट होगा तो प्रीपोजिशन का काम कर लेता है। Downstairs, he went downstairs, अपने आप में खुद ही adverb है, कहीं और तो नहीं जा रहे, एल्सवेयर। फार अवे, फार दूर के तौर पर भी और कॉन्क्रीट एब्स्ट्रैक्ट सेंस में भी दूरी दिखा देता है। फार इंटेलिजेंट, तुमसे तो बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है। Here and there and where, such words in the league. Indoors बहुत अच्छा शब्द है। They love playing indoor games.
They love playing indoor games, तो उस केस में इंडोर एडजेक्टिव था, हम सबने ये शब्द सुने, इंडोर गेम्स, आउटडोर गेम्स, तो इंडोर एडजेक्टिव है, आउटडोर एडजेक्टिव है, इंडोर आउटडोर। इंडोर्स adverb है, आउटडोर्स adverb है। They are playing indoors, they are playing outdoors, just like outside हो जाता है। तो वो है वही सारे शब्द आपके, लेकिन adverb की तरह बिहेव करते हैं। नियर adverb है, नियर बाय भी adverb एडजेक्टिव दोनों काम कर लेते हैं। नियर तो इंग्लिश में वर्ब भी है, प्रीपोजिशन भी है, एडजेक्टिव भी है, adverb का भी काम कर लेता है। जस्ट गेट आउट, बाहर जाइए। आउटसाइड, समबडी स्टैंडिंग आउटसाइड, कोई बाहर खड़ा है शायद। देयर है, टुवर्ड्स है, अंडर adverb है, प्रीपोजिशन है, दोनों काम कर लेते हैं। He went upstairs just like he went downstairs, और ऐसे सारे शब्द हैं। तो मैंने चार नहीं, ऑनेस्टली आपको बहुत सारे शब्द इस लिस्ट में दिखा दिए, कुछ में डिस्टिंक्शंस भी थी जो आप सिंपल वर्ड्स में भी बता दिए, आगे और डिटेल में देख लेंगे। कई सारे इनमें से प्रीपोजिशन भी होते हैं, तो वो प्रीपोजिशंस में बहुत जल्द हम पिक कर लेंगे। आइए इनकी पोजीशन डिस्कस कर लेते हैं। मैं पहले क्लैरिफाई कर दूं, एग्जामिनेशंस के लिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, हालांकि आजकल बहुत ज्यादा इनको माइंड नहीं किया जाता कि आप प्रिसाइजली manner, place, time को ही फॉलो करें। हालांकि डिफेंस के कई एग्जामिनेशंस में एक पैराजम्बल दिया जाता है, सेंटेंस रीअरेंजमेंट, जिसमें इतना ही होता है, I invited him last month in the function heartily for example. अब इस केस में तो आप सारे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, सही तो है। Last month I invited him heartily in the function, last month I invited him in the function heartily. अच्छा, I invited him last month in the function heartily, I invited him in the function last month heartily, और सारे कॉम्बिनेशंस आप बना लो। सही तो सारे ही हैं, पर डिफेंस आपसे एक ही आंसर पूछेगी, फिर मोस्ट अप्रोप्रिएट कौन सा होगा, तो वहां पर MPT फॉलो कर दी जाती है। पर हाँ, ऑनेस्ट आंसर, सेंटेंस में एम्फेसिस के तौर पर, नीड के तौर पर किसी भी शब्द को घुमाया जा सकता है, तब ये काउंट नहीं होते। तो जिनके एग्जामिनेशंस हैं, आपसे रिक्वेस्ट है आप रिजिड फॉर्म में इनको फॉलो ना करें, आप थोड़ा सेंटेंस की वैल्यू समझ लें, कब किसको कहां एम्फेसिस चाहिए, ब्लंडर पिक कर लीजिएगा, that will be given priority. MPT को आजकल बहुत ज्यादा प्राथमिकता नहीं दी जाती। फिर, फिर भी जब फॉर्मल होना है तो क्या प्रोसेस है वो मैं मार्क कर देता हूं। तो सेंटेंस देखने में तो अच्छा लग रहा है, बुरा तो नहीं है कि रमन ने वो किताब ध्यानपूर्वक कल अपने घर पर पढ़ी थी, सही तो है। रमन ने वो किताब ध्यानपूर्वक अपने घर पर कल पढ़ी थी, ये भी ठीक है। रमन ने वो किताब ध्यानपूर्वक, और वो किताब रमन ने बहुत ध्यानपूर्वक कल अपने घर पर पढ़ी। हिंदी में हमें सारे कॉम्बिनेशन बढ़िया लग रहे हैं, जैसे वह स्कूल जाता है, सही तो है, पर इंग्लिश थोड़ा प्रिसाइजली इनकी पोजीशन मार्क कर लेती है। I think हमें दिख रहा होगा रमन सब्जेक्ट है, रीड की सेकंड फॉर्म हो तब भी वर्ब ही है, बुक ऑब्जेक्ट है कंबाइंड फॉर्म में, केयरफुली adverb of manner है, यस्टरडे adverb of time है, और एट होम ऑब्वियसली कलेक्टिवली दोनों शब्द मिलाकर adverb of place बिहेव करेगी। तो अगर आपको फॉर्मली लिखना है, इसको थोड़ा और फॉर्मल टोन में लिखना है, तो एसवीओ लिख दो, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, उसके साथ मैनर सबसे पहले, उसके बाद Place, उसके बाद में टाइम, उसके बाद लिखा जाना चाहिए।
तो I am sure आपका कॉम्बिनेशन कुछ ये बनेगा कि रमन रेड द बुक, सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब है, उसके बाद ऑब्जेक्ट है। सबसे पहले manner place कर दीजिएगा, तो सबसे manner place कर दीजिएगा मतलब मैनर वहां रख दीजिएगा, Place अपने आप में खुद एक शब्द होगा। तो सबसे पहले मैनर आ गई केयरफुली, उसके बाद Place आ जाएगी एट होम, उसके बाद Time लिखा जाता है यस्टरडे। मैंने कहा ना अक्सर Time को अक्सर हम लास्ट में ही पाते हैं, जब भी आप सेंटेंस देखोगे Time एक्सप्रेशंस अक्सर लास्ट में लिखे मिलते हैं। पर अखबारों में जहां Time की वैल्यू है, ये 18 तारीख का अखबार है, नहीं ये 21 का है, नहीं ये तो 7 तारीख का है, तो वहां Time को प्रायोरिटी देकर अक्सर उनको बिगिनिंग में लिखा जाता है। नेक्स्ट वीक पीएम वहां जा रहे हैं, अभी लास्ट मंथ ये काम हुआ था, अभी 3 दिन पहले ही ये खबर आई थी, तो उस केस में अक्सर उनको बिगिनिंग में लिख दिया जाता है। पर हाँ, फॉर्मल टोन में अक्सर इनको पीछे लिखते हैं, हालांकि उससे कोई ग्रामेटिकल मिस्टेक नहीं बनती। कुछ सेंटेंस और देखें। Milton the great wrote meticulously. अब अगर राइट का ऑब्जेक्ट भी होता कि he wrote poems, he wrote say drama, plays, ETC, तब भी इसके बगल में हो जाता, बट ही रोट, लिखते तो थे मेटिकुलसली, बहुत ज्यादा प्रिसाइजली लिखते थे, बहुत ज्यादा ढंग से लिखते थे इन सिंपल वर्ड्स। अब ये मैनर हो गई, किस तरह लिखते थे। इन इंग्लैंड आपका ऑब्वियसली Place हो जाएगी, इंग्लैंड नाउन है, इन प्रीपोजिशन है, कलेक्टिवली adverb of place. और इस दौरान लिखते थे from 1630 to 40, collectively adverb of time he behave करेगा। She has lived peacefully in that neighbourhood, तुमको वहां शिकायत है, वो वहां बरसों से रह रही है, शांतिपूर्वक रह रही है, कभी उसने शिकायत पैदा नहीं की इस चीज के लिए। तो she subject है obviously, has lived verb combination है, रहती है, शांतिपूर्वक रहती है, obviously adverb of manner peacefully. कहाँ रहती है? वहीं पर रहती है जहां आपको शिकायत है, adverb of place in that neighbourhood, neighbourhood noun, adjective, preposition, collectively adverb of place. और हाँ, बरसों से रह रही है वो तो प्रीपोजिशन है, फॉर के साथ में ईयर्स ऑब्जेक्ट है उसका। वही है सिंस और फॉर का इस्तेमाल जो परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस में किया जाता है, स्टेटिंग adverb ऑफ Time. पर हाँ, ओवरऑल तो Time ही बिहेव करेगी ना, मैनर भी है, Place भी है, Time भी है, अक्सर हम भी यही लिखते आते हैं। फिर रिकॉल करो, एक अच्छा एग्जाम्पल दिमाग में आया, किस तरह परफेक्ट और परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंसेस में Time एक्सप्रेशन होते हैं, सिंस और फॉर की सहायता से जो बनते हैं वो पीछे जाते हैं। I have been suffering from fever since last night and those expressions. Anita danced beautifully, Anita बहुत अच्छा डांस करती है, so she danced beautifully in that function जो उनके घर में शादी थी, yesterday, last month, last night, जो आप लिखना चाहें। तो अनीता सब्जेक्ट है, डांस वर्ब है, beautifully obviously adverb of manner if I say. Then कहां डांस किया था, इन दैट फंक्शन, Place, और हाँ कब किया था, last month, last year, last night, anything such, yesterday adverb of time. I hope clear होगा, शिकायत होनी भी नहीं चाहिए। सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है तो लगा दो, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले मैनर, वो काम हुआ था, किस तरह हुआ था, ढंग से हुआ था ना, अच्छा कहां हुआ था, दैट एडिशनल इंफॉर्मेशन उसके बाद में, और कब हुआ था वो अक्सर उसके पीछे लिख दी जाती है। फर्स्ट ग्लेंस SVOMPT यहां तक हो गया।
कई बार वैल्यू कुछ ऐसी वर्ब्स होती हैं जिनको मैनर नहीं चाहिए, जिनको अपने साथ में Place पहले चाहिए। जो बेस्ट एग्जांपल है मैंने लास्ट में लिखा हुआ है, दिखाता हूं अभी स्लाइड में। कई जगह देखा है, कई जगह देखा है, बचपन से देखा है, अनपढ़ थे तब भी देखा है, कृपया जूते चप्पल यहां उतारें। आई रिपीट, कृपया जूते चप्पल यहां उतारें। उनको Place की वैल्यू है। आप उनसे पूछिए ना सर मैनर आ, मतलब जूते चप्पल उतारने तो उतार देंगे, यही उतार देंगे, लेकिन केयरफुली उतारने हैं कि कॉशियसली उतारने हैं कि एंग्रीली उतारने हैं, सर मैनर तो बता दो, वहां तो नहीं लिखा होता कृपया जूते चप्पल ध्यानपूर्वक यहीं उतारे उतारें, थरली उतार दीजिए, केयरफुली उतार दीजिए, ब्यूटीफुली उतार दीजिएगा, उनको फर्क नहीं पड़ता कैसे उतारना है वो आप देख लो, पर जूते चप्पल यहीं उतारने हैं, अंदर नहीं जाएंगे, मंदिर है, ऑफिस है, मीटिंग चल रही है, एनीथिंग सच। तो इसमें आपको वैल्यू किसकी थी? जूते उतारने वो ठीक है भैया, मैं यहां तक पहन के आगे कोई दिक्कत तो नहीं है, नहीं नहीं इनको बाहर उतार के आइए। अब कैसे उतारना है वो आप जानो, adverb of manner, Place की वैल्यू ज्यादा है, मैनर चाहिए ही नहीं। मैंने आपको अपनी बुक्स दे दी, ये बुक है मेरी, ध्यान से रख देना इनको, मैंने बता दिया केयरफुली रखना है, वो सब ठीक है सर रख देंगे, नहीं बिल्कुल बहुत ध्यान से रखना, एक के ऊपर एक लगा के रख देना, ऐसे ही रख देना, अरे सर वो ठीक है रख देंगे, रखनी कहां पर है? तो सबसे पहले रखने के लिए Place चाहिए, मैनर तो हम बाद में डिसाइड कर लेंगे कि मेरे कपड़े इनको रख दीजिएगा, अब कहाँ रखने हैं, कौन सी अलमारी में रखने हैं, जगह ही नहीं है तो फिर ध्यान से कहाँ रखूंगा, हाथ पर। कई बार कीप के साथ रखने के लिए Place की वैल्यू पहले हो जाती है। इवन Place जो खुद एक वर्ब है, place these things, keep these things, but रखनी कहां पर है, Place पहले चाहिए, उससे फर्क नहीं पड़ता। जाने के लिए मैनर होगी, बाद में आ जाएगी। I am going, घर पे होता है, आप घर से निकले, मम्मी पांच मिनट से आ रहा हूं, मम्मी ध्यान से जाऊंगा, वो ठीक है, कहाँ कहाँ चल दिए? माँ ये नहीं पूछती कि बेटा ध्यानपूर्वक जाना है, यहाँ जाना है, वहां जाना है, सबसे पहले Place आती है, कहाँ अभी तो आए थे, अब कहाँ चल दिए, कहाँ जाना है, क्यों जाना है। पहले माँ को जाने के लिए, हमें भी जाने के लिए ऑब्वियसली Place चाहिए। भाई इस संडे चल रहे हैं अपन, तो वो नहीं पूछेंगे केयरफुली चलेंगे कि थरली चलेंगे कि मेटिकुलसली चलेंगे, कहाँ चलना है पहले ये तो बताओ। अच्छा ग्वालियर जाना है, अच्छा दिल्ली जाना है, मुंबई जाना है, ETC। जाने के लिए Place पहले चाहिए, आने के लिए Place पहले चाहिए, जो आपने हमेशा देखा है। गेट आउट, वहां जाओ, गो देयर, इधर आओ, कम हियर। कम के साथ अक्सर आपने adverbs ऑफ Place ही देखी है। I said अक्सर, बाकी तो फिर सेंटेंस अपनी वैल्यू खुद बना सकता है, बट हाँ come here, get out, go there आपने हमेशा देखा होगा। तो ऐसी भी कई वर्ब्स होती हैं जो अक्सर Place चाहती हैं। शाम को आप घर से गए थे, ट्रेन में बैठे, पापा से बात हो गई, हाँ पापा बैठ गया मैं अच्छे से, चलो आप लोग सो जाओ, मैं खाना वाना खा लेता हूँ, मैं भी सो जाता हूँ। सुबह पिताजी सबसे पहले ये पूछते हैं बेटा कहाँ पहुंचे, ये नहीं पूछते केयरफुली पहुंचे कि नहीं, वो तब पूछते हैं जब आप बोल देते पापा पहुंच गया, पहुंच गए, अच्छे से पहुंच गए थे, कोई दिक्कत तो नहीं हुई, वो सब मैनर वगैरह बाद में आती है। सबसे पहले पूछा जाता है कहाँ पहुंचे, पापा अभी तो ट्रेन दो घंटे लेट है, अब से नहीं पहुंचे, कहाँ तक पहुंचे, कौन से स्टेशन पर खड़ी है, Place की वैल्यू है पहुंचने के लिए, आने के लिए, जाने के लिए। रश के साथ रश जब वर्ब होती है Place ही मार्क की जाती है। क्या मैनर दिखाओगे कि वो भागा तो धीमे भागा था, तेजी से भागा था, एक के ऊपर एक करके भागा था, व्हाट नॉनसेंस। Place पहले चाहिए। कहां भाग रहे हो भैया इतनी जल्दी, कहां पर है, कहां जा रहे हैं? Many words in English, many verbs in English जिनको Place पहले चाहिए, ना कि मैनर और Time. वो ठीक है, एडिशनल इंफॉर्मेशन आप बाद में दे दीजिएगा। कम है, इधर आओ, बातें कर रहे हो, इधर आओ। कम के साथ अक्सर आपने हियर देखा है। गो देयर, वहां जाओ, जाइए यहां से। बाहर, स्ट्रेट, क्लास में बकवास की, बाहर जाओ यहां से। गेट आउट, अक्सर आपने adverb of place देखा है इनके साथ में, अक्सर आपने adverb of place देखा है। ही रश्ड, कहां भाग रहे हो भैया, अरे वो ट्रेन का टाइम हो गया यार, थोड़ा जल्दी पहुंचना है मुझे। He rushed to the station, adverb of place. Station noun है, एडजेक्टिव है, आर्टिकल है, प्रीपोजिशन है, कलेक्टिवली adverb का ही बिहेव करेगा, वो भी Place दिखा रहा है। कृपया आपने जूते चप्पल ध्यानपूर्वक उतारे, वो उतार देंगे। अच्छा थोड़ा खड़े होकर उतारिएगा, लेट के उतार दीजिएगा, वो फाइन, बट उतारने कहां पर है सर, पहले Place तो बता दीजिएगा, जो अक्सर हम लिखा पाते हैं। Keep your shoes outside, put your shoes outside and say take off your shoes outside, या फिर यहां वहां जो भी आप कहना चाहेंगे। तो हमें जूते उतारने वो ठीक है, मैनर नहीं चाहिए किस तरह उतारने, वो आप देख लो। इस बाउंड्री से अंदर नहीं जाने चाहिए, इस लाइन के अंदर जूते चप्पल अलाउड नहीं है, बाहर उतार कर आइए। तो आउटसाइड adverb of place, ना कि मैनर और एनीथिंग सच। और ये किताबें जो हैं, ये चीजें जो हैं, ये मेरे जो कपड़े हैं, इनको उस रूम में रख देना। अब हाँ, एक के ऊपर एक रखना है, स्टेप बाय स्टेप रख, स्टेप रखना है, जक्स्टापोज करके रखना है, इन दिस ऑर्डर रखना है, दैट ऑर्डर रखना है, सिक्सेस एंड सेवन्स रखना है, इन एप्पल पाई ऑर्डर रखना है, वो आप देख लो किस तरह रखना है। पर रखने के लिए मैनर नहीं, रखने के लिए Place पहले चाहिए। मैनर है तो आप उसे बाद में मार्क कर सकते हैं, ठीक है। तो कई बार जरूरत पड़े तो S V O P M T भी हो सकता है, जहां पर Place पहले, मैनर उसके बाद और Time. अक्सर ये जाने आने वाली वर्ब्स यही काम करती हैं। रीच के साथ आप देखेंगे Place ही लिखी जाती है। अराइव्ड के साथ आपने अक्सर Place को ही लिखा पाया है, तो इनको Place चाहिए तो Place पहले दे दो, फिर किसी किताब का रूल काम नहीं करता, भाषा हमेशा लॉजिक से चलती है। और एक सेंटेंस यही लिख देता हूं, शायद नेक्स्ट स्लाइड ब्लैंक है नहीं है पता नहीं, एक अच्छा एग्जाम्पल और लिखा है पीछे। इसी सेंटेंस को दोबारा देखो, द मूवी इज कमिंग, या कमिंग लिख देता हूं चलो मैं, एक मूवी आ रही है यार मेरे फेवरेट हीरो की है, तो आप पूछेंगे सर कहाँ आ रही है बताइएगा, आपके नजदीक सिनेमा घर में कि हमारे शहर में कि वहां पर, कि उसके लिए मुंबई जाना पड़ेगा सीधा मूवी देखने के लिए। सब जानते हैं मूवी आती है कहां पर आती है, नजदीकी सिनेमा घरों में, सब जगह मिल जाएगा। Need not define sorry need not define place. Sir कैसे आएगी मूवी, मतलब चल के आएगी, ढंग से आएगी, केयरफुली आएगी, थरली आएगी, मैनर नहीं चाहिए। पर ये मूवी कब आएगी यार, ये तो देखनी देखनी है। तब देखते हैं मूवीज के ट्रेलर में क्या लिखा होता है। सबसे पहले तो कोई शो है कमिंग सून आपने अक्सर लिखा पाया है। अब मुझे ना मैनर चाहिए ना Place चाहिए, Time की वैल्यू ज्यादा है।
This Diwali, this Eid, this summer, अक्सर आपने उनके साथ टाइम एक्सप्रेशंस पाए हैं। तो जरूरत पड़े तो किसी भी वर्ब के साथ में आप टाइम एक्सप्रेशन पहले डाल सकते हैं, मैनर उसके बाद होगी, टाइम उसके बाद आ सकता है। अच्छा, रेलवे अनाउंसमेंट में सब चीजें होती हैं। द ट्रेन इज रनिंग, अब रन के बगल में मैनर नहीं आता, running carefully, running smoothly, running beautifully नहीं चाहिए भाई। ये बताओ कितनी देरी से चल रही है, लेट है वो तो हमें भी पता है। रनिंग लेट बाय इतने इतने मिनट्स आवर्स जो आप कहना चाहेंगे। तो train is running, running on time या फिर रनिंग लेट। तो वो रन के साथ जल्दी भागो, रन फास्ट भी सही है adverb of manner, पर रनिंग ऑन टाइम भी सही है, रनिंग लेट भी सही है। जरूरत पड़ेगी तो टाइम एक्सप्रेशंस पहले आ जाते हैं। इन द सेम फैशन कई एग्जांपल्स हैं, आप कभी भी चेक करो। Arriving at platform number five, at platform number two, platform number दो पर आ रही है, चार पर आ रही है, वो सब ठीक है। कई बार नोटिस किया, arriving shortly at platform number five seven two जो आप कहना चाहेंगे, तो अराइविंग शॉर्टली जल्द आ रही है। अब उस केस में अराइव के बगल में Place नहीं है, शॉर्टली adverb ऑफ टाइम पहले लिखा हुआ है। मैंने आपको शायद पहले कहीं देखा है, मैंने आपको देखा है, केयरफुली देखा है, थरली देखा है, मेटिकुलसली देखा है, मेरे को नहीं पता, बट शायद मैंने आपको पहले कहीं देखा है। I have seen you before. अभी तक तो नहीं आई, the train has not arrived yet, उसके जस्ट बगल में टाइम लिखा हुआ है। मैनर बता देना ट्रेन कैसे आ रही है, बाद में बता देना, उछलते कूदते हुए आ रही है कि बिल्कुल छैया छैया करते हुए आ रही है, पर वो बात की बात है। Need to define time expressions first. जो फ्लाइट है वो दो घंटे डिले हो चुकी है, टाइम की वैल्यू आ जाती है, तो जब टाइम एक्सप्रेशन चाहिए टाइम आगे लगा दो। इसीलिए एग्जाम्स अक्सर अब इनको माइंड नहीं कराते हैं, वो फॉर्मल स्टेटमेंट्स में कराते हैं, छोटे मोटे जब है, बिकॉज सेंटेंस की एम्फेसिस उसके हिसाब से चेंज की जा सकती है। आई होप आपको क्लियर होगा कहां पर आपको manner place time रखना है, जो साधारणतः यही ऑर्डर होता है S V O M P T, पर जरूरत पड़ने पर आपको PMT TMP भी फॉलो करना पड़ सकता है। Coming, coming soon, arriving, arriving shortly, running on time, running late by इतने आवर्स जो आप कहना चाहेंगे। तो एक बढ़िया स्टेटमेंट मैंने लिखा है कि आप 250 adverb लगा लो, क्योंकि adverb तो कुछ भी कर सकती हैं, कोई मैनर, कोई Place, कोई टाइम, कोई frequency, reason, affirmation, contrast, negation, ETC. पर उन सबकी पोजीशन कहां पर है कि अकॉर्डिंग मीनिंग चेंज किया जा सकता है और उनकी पोजीशन थोड़ी प्रिसाइज होनी चाहिए, नहीं तो एम्बिग्यूटी बन सकती है कि आप कहना कुछ और चाह रहे थे, कहा कुछ और गया था। एक बहुत बढ़िया statement at your screen now. Every day, रोजाना फ्रीक्वेंसी में आ जाएगा, टाइम में भी आ सकता है। आप आफ्टर ब्रेकफास्ट, रोजाना ब्रेकफास्ट करने के बाद ही रन्स क्विकली, वो तेजी से भागता है। ही गोज क्विकली, वो बहुत जल्दी जाता है। adverb ऑफ मैनर, जाता तो है तेजी से, भागता तो है बट तेजी से। कहां जाता है भैया बता दो प्लीज। डाउन द स्ट्रीट, वही ऑफिस की बस जहां से मिलती है वहां पर वो स्टेडियम पहुंचते हैं, स्टेशन पहुंचते हैं, कोई भी जगह हो सकती है जहां पर आप जाते हैं। क्यों जाते हैं भाई? अरे ऑफिस जाना है तो बस नहीं पकड़ेंगे फिर कैसे जाएंगे? In order to catch the bus to the office. Adverb of reason, purpose आप उसे कह सकते हैं।
तो नोटिस करो आपके पास फ्रीक्वेंसी भी है जो टाइम इक्विवेलेंट भी हो जाता है। खाना खाने के बाद, ब्रेकफास्ट करने के बाद, बिना ब्रेकफास्ट के घर से क्यों जाऊंगा मैं? उसके बाद आप तेजी से भागते हैं, ध्यान से भागते हैं, फॉर एग्जाम्पल। अच्छा कहाँ भागते हैं? वो बस स्टेशन जाना होता है, बस स्टैंड जाना होता है, रेलवे स्टेशन जाना होता है, जहां से भी हम बस ट्रेन पकड़ते हैं, दैट वे। और क्यों जाते हैं? ऑफिस जाना है तो फिर नहीं जाएंगे क्या? एडवर्ब ऑफ रीजन भी उसके पीछे हो सकता है। तो आप चार एडवर्ब मैंने यूज किए हैं, चार नहीं ज्यादा है, आप 400 और इसके पीछे लगा लो, पर अपनी अपनी प्रिसाइज पोजीशन पर ही मार्क की जानी चाहिए। अगर आपने इनमें से adverbs चेंज की तो पिछला वीडियो फिर आ जाएगा, the position of an adverb changes the meaning of the given statement. इसीलिए कब आपको MPT चाहिए, कब PMT चाहिए, कब TMP चाहिए, सेंटेंस की नीड, एम्फेसिस के अकॉर्डिंग बहुत आसानी से जज किया जा सकता है। I think that's all I had in this video. काफी कुछ आपको मार्क किया with precise meaning, precise need कि कहां पर आपको कौन सी चीज कब मार्क करनी है। किसी रूल के हिसाब से नहीं कि नहीं PMT लगा दो, MPT लगा दो, हर जगह MPT चल जाती है। डेली लाइफ में नहीं चलती, एग्जाम्स में क्यों चलेगी? शिकायत है आप तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मूव इन अहेड, इस वीडियो को यहीं फिनिश करता हूं। आप एक बार प्लेलिस्ट सेक्शन ओपन करना, आपको बहुत कुछ मिल जाएगा फॉर श्योर, और आगे भी कंटेंट मिलता रहेगा। Vocabulary की, ग्रामर की, noun, pronoun, adjective, article, verbs, adverb, सारी चीजें मौजूद हैं। Previous year paper bank, PO के, क्लार्क, प्री, मेंस दोनों, ssc cgl, CHSL, steno, UPSC, CDS और ऐसे बहुत सारे, और कुछ आपके बेसिक्स के लिए आरसी, क्लोज टेस्ट, पैराजम्बल्स की भी वीडियोस मौजूद हैं, कैन ग्रैब देम। आप मेरे साथ पढ़ सकते हैं on a daily basis, step by step, exams को ध्यान में रखते हुए exam oriented classes. English by Kapil Dev Sharma same नाम से ऐप है, can download it. Sign up करेंगे तो आपको तीन बैचेस वहां मिल जाएंगे। एक फाउंडेशन बैच है जिसमें पूरी ग्रामर एग्जाम्स के पर्पज से step by step daily class रहती है। एडिशनली Vocabulary की बहुत सारी क्लासेस और प्रैक्टिस सेशंस भी आपको बहुत सारे टॉपिक्स के मिल जाएंगे। लाइव क्लास है, बाद में रिकॉर्डिंग पड़ी, आप जितनी बार चाहें देख सकते हैं। लाइव डाउट है, लाइव लाइव पूछिए, नोट्स अवेलेबल है, और डाउट अगर बाद में है तब भी आप ग्रुप में डिस्कस कर सकते हैं। सिर्फ ग्रामर पढ़कर एग्जाम क्वालिफाई नहीं होता, अच्छी खासी उसकी प्रैक्टिस भी करनी होती है, तो एक प्रैक्टिस बैच भी है जिसमें आप प्री मेंस दोनों को ध्यान में रखते हुए आ सकते हैं, चाहे वो बैंकिंग हो, ये सारे टॉपिक्स वहां पढ़ाए हैं, पढ़ाए जाएंगे, या फिर आपका एसएससी है नए सिलेबस के अकॉर्डिंग भी, तो मोस्ट वेलकम। चाहे वो एमटीएस का हो चेंज्ड, सीएचएसएल हो चेंज्ड, सीजीएल हो चेंज्ड। और हाँ, किसी को चाहिए नहीं हमें लाइव क्लास नहीं लेनी, हम तो सिर्फ वीडियोस देख लेंगे अपने हिसाब से, तो अपनी सेट ड्यूरेशन और वैलिडिटी के हिसाब से आप वीओडी सेक्शन भी दे सकते हैं। वीडियोस ऑन डिमांड, सारे वीडियोस एक साथ मिल जाते हैं, जब चाहिए जैसे चाहिए आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए, can catch me across different handles. Music channel Kapil music boy डालता हूँ इधर भी बहुत जल्दी कोई video. Can follow me on Instagram with the same handle Kapil music boy, Twitter with the same handle Kapil music boy. Telegram जरूरी है फॉर स्टूडेंट्स, डेली Vocabulary आपको मिल जाती है और बहुत सारी चीजें, पीडीएफ, क्लासेस के notifications, ETC। Can catch me on Facebook as well, and I would love to see you in the next video. Till then, take care, be safe. Thank you so, so much for your presence. This is Kapil Dev Sharma. Always welcome you to my YouTube channel, English by Kapil Dev Sharma. Thanks a lot.